हेलो दोस्तों, Bharat updates चैनल में आपका स्वागत है। और दोस्तों यहाँ पर जो है आप सभी की बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट आ रही थी, तो उसी को लेकर आज मैं यहाँ पर ये वीडियो बनाने वाला हूँ। और बात करेंगे दोस्तों फर्स्ट सेकंड थर्ड ईयर के एग्जामिनेशन के बारे में, कब इनके एग्जामिनेशन फॉर्म फिल होंगे, ठीक है, और कब तक जो है इनका एग्ज़ाम होगा, ठीक है, मार्च में होगा या अप्रैल में होगा, ठीक है। तो बहुत सारे आप जो है कंफ्यूज हो रहे हो, बहुत सारे स्टूडेंट्स जो है वो कंफ्यूज हो रहे हैं कि एग्ज़ाम मार्च में ना हो जाए कहीं, ठीक है। तो वो मैं आपको अभी आपका कन्फ्यूज़न दूर कर दूंगा, ठीक है, पूरा डिटेल में बताने की कोशिश करूंगा इस वीडियो में। तो सबसे पहले दोस्तों मैं आपको एक नोट, एक नहीं दो नोटिफिकेशन आपको मैं यहाँ पे बता देता हूँ, ठीक है। और तीन चार दिन पहले मैंने एक वीडियो अपलोड की थी, ठीक है। सबसे पहले तो ये बात है कि दोस्तों वीडियो को पूरा देख लेना, ठीक है। ऐसा होता है कि जब मैं वीडियो पब्लिश करता हूँ ना, बस एक मिनट ही हुआ होता है और आपका कमेंट आ जाता है कि एग्ज़ाम कब होगा। हालांकि मैंने वीडियो में सब कुछ बताया होता, तो वीडियो को पूरा देख लीजिएगा, ओके। तो यहाँ पर मैंने वीडियो अपलोड की थी तीन चार दिन पहले, क्योंकि तब नोटिफिकेशन नहीं आया था, ठीक है। उन्होंने डायरेक्ट लिंक ही दी थी, फर्स्ट सेकंड थर्ड ईयर के एग्जामिनेशन फॉर्म भरने से रिलेटेड उन्होंने लिंक ही दी थी, नोटिफिकेशन नहीं था। तो मैंने वीडियो में कहा था कि नोटिफिकेशन नहीं आया है और अभी तक मैंने लिंक नहीं देखी थी, क्योंकि नोटिफिकेशन आता है तभी फॉर्म भरना स्टार्ट होते हैं, ऐसे थोड़े हो जाते हैं। तो इस बार उन्होंने लिंक दे दी थी पहले, बट अभी लिंक तो दे दी थी, बट कईयों के फॉर्म नहीं फिल हो रहे थे। तो मैंने उनको कहा कि अभी नोटिफिकेशन नहीं आया है, जब भी आएगा तो मैं बता दूंगा। हालांकि उसी दिन मैंने आपको अपडेट दे दी थी, बट उस वीडियो में इतनी सारी गालियाँ दी थी ना कईयों ने कि पता नहीं कहाँ कहाँ से मुझे कहने, यहाँ पे कह रहे थे कि अपना नॉलेज देखा करो पहले। यार इतने साल हो गए वीडियोज़ अपलोड करते करते, दो तीन दो साल तो हो गए मुझे वीडियो अपलोड करते, तो मैंने तो अपने हिसाब से कहा था और वही हुआ। तो अभी मैं आपको नोटिफिकेशन दिखाता हूँ, जो जो यहाँ पे गालियाँ निकाले थे ना उस दिन, तो उनके लिए ये एक मैं नोटिफिकेशन आपको पहले दिखा देता हूँ यहाँ पे, ओके। तो दोस्तों मैं इस नोटिफिकेशन की बात यहाँ पे कर रहा था। मैं मैंने आपको कहा था ना कि बिना नोटिफिकेशन के कि, किसे पता चलेगा कि एग्जामिनेशन फॉर्म भरना स्टार्ट हुए हैं, तो ये नोटिफिकेशन है, इसकी मैं बात कर रहा था। आप बंदे की बातों को समझते नहीं हो कि क्या बंदा बोलने वाला है, क्या बंदे का कहने का मतलब है, उस उन बातों को नहीं समझते हो आप सभी जिन्होंने यहाँ पे गालियाँ दी थी। पता, मुझे पता नहीं आप सब्सक्राइबर थे वो रेगुलर या पहली टाइम पहली बार आए थे, बट जो रेगुलर सब्सक्राइबर हैं उनको तो पता है मेरा कि मैं किस तरह की मेरी वीडियोस होती हैं, किस तरह की मैं मतलब ऑफिशियल नोटिफिकेशन आपको बताता हूँ। हालांकि Telegram के ऊपर आपको देता भी हूँ ताकि आप खुद भी पढ़ सको। तो ये जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है ये मैं उस दिन आपको बता रहा था कि ये अभी तक नहीं आया है, तो ये कल आया है दोस्तों, ठीक है। इससे पहले ये नहीं आया था, ये नोटिफिकेशन कल ही आया है, ओके। तो अभी देख लेना जो गालियाँ दे रहे थे वहाँ पे, और उनको मैं क्या ही बोलूँ अभी, उनको तो कुछ नहीं बोल सकता क्योंकि उनका, उन्होंने यही सीखा है गालियाँ देना ही। उस दिन तो मैंने उनको कुछ नहीं बोला और मैंने शाम को बता भी दिया था सभी, सभी को कि नोटिफिकेशन नहीं है, हालांकि लिंक है वहाँ पे, ठीक है, लिंक थी बट नोटिफिकेशन नहीं था। ये नोटिफिकेशन है और अभी जो है अपने एग्जामिनेशन फॉर्म आप भर सकते हो B A, B S C, B com and Shastri first second third year के स्टूडेंट्स, ठीक है। तो इन सभी के जो है एग्जामिनेशन फॉर्म भरना स्टार्ट हो चुके हैं एनुअल एग्जामिनेशन के, जो ईयर ईयर सिस्टम वाले हैं उनके लिए है ये, ओके। और कहाँ से भरना है, W W W dot exams dot H P Shimla dot, यहाँ, यहाँ पे आपको लिंक्स मिलेंगी, उनके ऊपर क्लिक करना है, तभी आप रीडायरेक्ट करोगे नेक्स्ट जो पोर्टल है उसके ऊपर, ओके। तो ये जो है यहाँ पे ये अभी स्टार्ट भरना स्टार्ट हो चुके हैं। पहले क्या था, उन्होंने लिंक दी थी दोस्तों, ठीक है, लिंक वहाँ पे थी बट वो लिंक कईयों के फॉर्म भर जा रहे थे, कईयों को नहीं भरे भर जा रहे थे। तो मुझे कमेंट भी आ रहे थे कि हमारे तो अभी नहीं, मतलब ओपन ही नहीं हो रही आईडी हमारी। तो दोस्तों वो उन्होंने लिंक ऐसे ही दी थी, ओके, पता नहीं कईयों के भर गया, पता नहीं कैसे भर गए, बट लिंक उन्होंने ऐसे दी थी। बट अभी जो है अभी ऑफिशियल है पूरा, ये देख सकते हो आप, ठीक है। कल का ही नोटिफिकेशन है अट्ठाईस एक दो हज़ार इक्कीस। कल भी मैं ट्राई कर रहा था बट वेबसाइट आपको पता है कि ये पता नहीं बंद कर देते हैं शायद, तो इस कारण ये डाउनलोड मैं नहीं कर पाया था। और आपको पता है मैं बिना ऑफिशियल नोटिफिकेशन के कुछ चीज़ नहीं बताता, तो ये ऑफिशियल है दोस्तों। और इसकी लास्ट डेट है बीस फरवरी, तो बीस फरवरी तक जो है आप अभी अपना एग्जामिनेशन फॉर्म फिल कर सकते हो, चाहे आप B A, B S C, B com, Shastri first second third year वाले जितने भी स्टूडेंट्स हैं वो अपना एग्जामिनेशन फॉर्म फिल कर सकते हैं, ओके। और ज़्यादा जानकारी के लिए आप एच पी यू से भी कॉन्टैक्ट कर सकते हो, ठीक है। गालियाँ देने से पहले ना यहाँ पे देख लिया करो कि मैं क्या आ, कहने जा रहा हूँ। और आप अभी आप कमेंट भी करोगे कि आप गुस्सा कर रहे हो, गुस्सा नहीं, मैं मुझे गुस्सा तो आता ही नहीं है, बट मुझे थोड़ा सा दुख होता है कि इतनी मुश्किल से आप इतनी मुश्किल से वीडियो बना बनाते हैं हम, मतलब बहुत मुश्किल होता है दोस्तों। ऐसा नहीं कि दो मिनट लगे और वीडियो बन गई, बहुत ज़्यादा काम होता है इसमें करने को। तो आप जो रेगुलर सब्सक्राइबर होंगे वो तो मुझे समझ रहे होंगे अच्छे से, बट वो रेगुलर नहीं है, पहली बार होंगे, गाली गुलियाँ देखकर चले जाते हैं, उनके लिए ये मैं बोल रहा हूँ यहाँ पे बातें, ओके। चलो, तो ये आपको अभी बता दिया मैंने कि फर्स्ट सेकंड थर्ड ईयर वाले अप्लाई अभी कर सकते हैं, ई एग्जामिनेशन फॉर्म भर सकते हैं। बीस फरवरी लास्ट डेट है और बीस फरवरी से पहले पहले आपको अपना ई एग्जामिनेशन फॉर्म फिल कर लेना है, ओके। चलो, और अभी मैं आपको दूसरा नोटिफिकेशन भी दोस्तों दिखा देता हूँ, ये भी देख लो, उसके बाद मैं बात करता हूँ। तो ये है आपका दोस्तों B T T M, B P E, B B voc first third fifth semester और B F A first third fifth seventh semester re regular और री अपीयर एग्जामिनेशन, वो भी आपके यहाँ पे लिखा है फरवरी 2021 में होंगे। तो अभी जो है इनका एग्जामिनेशन फॉर्म भर रहे हैं W W W dot exams dot H P Shimla dot in से, ये भी कल का ही नोटिफिकेशन है।
ओके, और इसकी लास्ट डेट है 10 फरवरी। तो 10 फरवरी से पहले पहले आपको जो है अपना फॉर्म फिल कर लेना है, ई एग्जामिनेशन फॉर्म फिल कर लेना है। उसके बाद आपकी यूनिवर्सिटी के हिसाब से जो है लेट फीस लगेगी। ओके, तो अभी मैं दोस्तों बात कर लेता हूँ जो मेन आप आप कंफ्यूज जो वहाँ पे हो रहे हो उसकी मैं अभी यहाँ पे बात कर लेता हूँ। कहाँ पे कि आपके exam first second third year के एग्ज़ाम कब होंगे। तो यहाँ पे आप, मुझे लगता है अभी आपको क्लियर हो गया होगा जो यहाँ पे बोल रहे थे कि लास्ट डेट क्या है, लास्ट डेट 20 फरवरी है। 20 फरवरी से पहले पहले आपको अपना फॉर्म फिल कर लेना है। तो अभी यहाँ पे बात कर लेते हैं फर्स्ट सेकंड थर्ड ईयर के एग्जाम कब होंगे, मार्च में होंगे या अप्रैल में होंगे। एच पी यू, और अभी आपका पूरा मैं डिटेल में बताऊंगा, थोड़ी सी वीडियो लंबी हो सकती है थोड़ी सी। ओके, तो मैं बताता हूँ अभी दोस्तों। देखो अभी पहले किस किन के एग्ज़ाम होंगे आपको पता होगा, आप वीडियो देखते हो तो। पहले एग्ज़ाम होंगे यूजी जो सेमेस्टर वाले हैं, यानी कि 2015 बैच है, 2016 बैच है और 2017 बैच है, ठीक है। इनके पहले एग्ज़ाम होंगे, इनके ऊपर डिपेंड करेगा कि आगे कहाँ तक ये डेट्स जाती हैं। पूरा मैं डिटेल में समझाता हूँ। देखो जैसे मैं आपको सपोज़ करो सपोज़ करो कि आपके आपके नहीं, जो यूजी सेमेस्टर वाले हैं, ठीक है, 2015, 16, 17 बैच है, इनके एग्ज़ाम अगर मानते हैं हम कि कब से स्टार्ट होते हैं, 15 फरवरी से, ठीक है, ये अभी मैं मान के चल रहा हूँ। अगर 15 फरवरी से एग्ज़ाम स्टार्ट हो, हो रहे हैं तो दोस्तों जितने भी एग्ज़ाम होते थे ना पहले भी, तो वो कितने दिन होते थे, कम से कम होते थे आपके 20 या 25 दिन, मैक्सिमम आप 25 दिन रख लो यहाँ पे कि 25 दिन में पूरे कंप्लीट हो जाता था जो यूजी सेमेस्टर्स वालों के एग्ज़ाम होते थे, यानी कि जो अभी 2015, 16, 17 बैच के हैं, तो उनके अगर मानते हैं कि 15 फरवरी से स्टार्ट है एग्ज़ाम, तो 15, तो आप ये मान के चलो कि 10 मार्च तक इनके एग्ज़ाम ख़त्म हो जाएंगे। यूजी सेमेस्टर वालों की यहाँ पे बात कर रहा हूँ, 10 मार्च तक इनके एग्ज़ाम ख़त्म हो जाएंगे, 5 या 10, अगर ज़्यादा छुट्टियाँ हुई मैक्सिमम रखेंगे तो दोस्तों 10 मार्च तक, अगर 15 से स्टार्ट होंगे तो 10 मार्च तक इनके ख़त्म हो जाएंगे एग्जामिनेशन। और अगर छुट्टियाँ इन्होंने कम की, ये भी हो सकता है कि इस बार छुट्टियाँ ये कम दें, ओके, क्योंकि लेट हो चुके हैं बहुत ज़्यादा, तो हो सकता है छुट्टियाँ ये कम दें, तो आपका हो सकता है कि आ, मार्च पाँच से पाँच तक कंप्लीट हो जाए। ओके, तो मार्च 10 आप मान के चलो, फिर भी मार्च हम मान मान के चलते हैं कि मार्च 10 तक जो है आपके जो है यूजी सेमेस्टर्स वालों के एग्ज़ाम कंप्लीट हो जाएंगे अगर 15 फरवरी से एग्ज़ाम स्टार्ट होते हैं तो। ओके, और आगे आगे दोस्तों इन्होंने बोला है कि जो पीजी पोस्ट ग्रेजुएशन वालों के एग्ज़ाम है वो भी होंगे। ओके, तो दो आ, मार्च दस को जो है ये हो गए इनके सेमेस्टर्स वालों के एग्ज़ाम ख़त्म, उससे पाँच छः दिन छोड़ के रख लो आप पीजी वालों के एग्ज़ाम, यानी कि पंद्रह मार्च से आप रख लो पोस्ट ग्रेजुएशन वालों के एग्ज़ाम। ओके, तो ये भी दोस्तों बीस पच्चीस दिन ही होंगे, तो बीस पच्चीस दिन आप रख लो, कितने हुए पंद्रह पंद्रह तीस, और ये हो गया आपका अप्रैल, ठीक है, क्योंकि दस तक ये हुए थे ख़त्म, दस से सोलह और पंद्रह तीस, और अप्रैल, तो ये दोस्तों कब होंगे फिर ख़त्म, ये होंगे अप्रैल दस तक, ठीक है। ये भी मैं मैक्सिमम यहाँ पे रख रहा हूँ क्योंकि पीजी वालों के दोस्तों एग्ज़ाम कम ही होते हैं, ज़्यादा मतलब सब्जेक्ट नहीं होते हैं। पोस्ट ग्रेजुएशन में चार पाँच ही सब्जेक्ट होते हैं, तो उनके एग्ज़ाम जल्दी ख़त्म हो जाते हैं। बट मैं फिर भी यहाँ पे पच्चीस दिन रख रहा हूँ, ठीक, मिनिमम मैक्सिमम मैक्सिमम पच्चीस दिन। तो अप्रैल दस तक आपके ख़त्म हो जाते हैं। अगर छुट्टियाँ इनमें भी कम हुई तो ये भी कंप्लीट हो जाएगा आपका अप्रैल फर्स्ट वीक तक पीजी वालों के एग्ज़ाम। तो उसके बाद फिर पाँच छः दिन छोड़ लो और उसके बाद होगा आपका स्टार्ट एनुअल सिस्टम वालों के, क्योंकि इन्होंने बोला है मार्च। दोस्तों मार्च को बाहर निकाल दो, मार्च में तो मुश्किल लग रहा है, ओके, मार्च में तो मुश्किल मुझे लग रहा है, मार्च में कोई चांस नहीं है, क्योंकि मार्च में अगर ये शेड्यूल के हिसाब से चले, जैसे इन्होंने नोटिफिकेशन बताया है, पहले यूजी के होंगे, फिर पीजी के होंगे, फिर एनुअल वालों के होंगे, तो उस हिसाब से यहाँ पर मार्च में नहीं हो सकते, नहीं हो पाएंगे। ये जो फर्स्ट सेकंड थर्ड ईयर के एग्जामिनेशन है वो नहीं हो पाएंगे मार्च में, ये फिर होंगे अप्रैल में, ओके। तो अभी मैं देखता हूँ, देखो अगर ये एग्ज़ाम यूजी सेमेस्टर्स वालों के अगर ये बहुत जल्दी करवाते हैं, इस बार लेट हैं, तो अगर ये करवाते हैं कम से कम बीस दिन में भी, ओके, अगर बीस दिन में भी करवाते हैं तो मान के चलो फिर पीजी वालों के होंगे वो भी बीस दिन मान के चलो, मतलब चालीस दिन हो गए। तो ये आपके एग्ज़ाम अगर छुट्टियां नहीं हुई यूजी सेमेस्टर्स वालों के बीच में एग्ज़ाम में और पीजी वालों के बीच में अगर छुट्टियां नहीं हुई, तो ये आपका हो सकता है फर्स्ट वीक से, अप्रैल फर्स्ट वीक से आपके एग्ज़ाम स्टार्ट हो सकते हैं, ओके। अगर छुट्टियां हुई, जैसे कि मैं आपके यहाँ पे मान के चल रहा हूँ, जैसे पहले होता था बीस पच्चीस दिन लग ही जाते थे एग्जामिनेशन यूजी जो सेमेस्टर्स के एग्ज़ाम है उनको ख़त्म होने के लिए, और पीजी के लिए भी बीस पच्चीस दिन आप मान के चलो तो पचास दिन हो गए, तो फिर आपका होगा ये अप्रैल के सेकेंड वीक में, अप्रैल के सेकंड वीक में ये आपके एग्ज़ाम स्टार्ट हो सकते हैं। अप्रैल मिड आप मान के चल सकते हो अगर इसी हिसाब से ये चले तो। और अगर छुट्टियां कम हुई तो, तो तब तो मैंने आपको बता ही दिया कि इससे भी कम हो सकता है, अप्रैल स्टार्टिंग में भी स्टार्ट हो सकता है अगर छुट्टियां कम हुई। अभी डिपेंड करेगा कि पहले यूजी वालों की डेट शीट कब आती है, क्या इसका शेड्यूल रहेगा, उस हिसाब से आपके जितने भी आगे के एग्ज़ाम हैं, चाहे वो पीजी के एग्ज़ाम हैं, चाहे वो एनुअल सिस्टम वालों के एग्ज़ाम हैं, उसके ऊपर डिपेंड करेगा कि वो कहाँ तक डेट्स जाती हैं आगे। समझ रहे हो कि जैसे अगर यूजी वालों के ही लगे फरवरी एंड में, तो आपके फिर मार्च पे आपके भी फिर अप्रैल एंड में लगेंगे, ओके। मतलब इससे फ़र्क पड़ेगा। अभी अगर ये लेट होते हैं यूजी सेमेस्टर्स वालों के भी होने हैं, फरवरी में बोला है उन्होंने, बट देखते हैं फरवरी में कब किस डेट से स्टार्ट होते हैं, उसके ऊपर डिपेंड करेगा सब कुछ। आपके आगे पीजी वालों के एग्ज़ाम उसके ऊपर डिपेंड करेगा, और जो एनुअल ईयरली सिस्टम वाले स्टूडेंट्स हैं उनके एग्ज़ाम भी उसी के ऊपर डिपेंड करेंगे कि कब तक होंगे।
अगर यही लेट हुए तो आगे फिर आपको पता ही है, अगर पहले पंद्रह हमने माना था, अगर पच्चीस से स्टार्ट हुए तो आगे दस दिन उसको उसको भी आगे बढ़ा दो, फिर पीजी वाले भी उतने ही लेट होंगे दस दिन और एनुअल वाले भी उतने ही दिन लेट होंगे फिर, समझ रहे हो? तो ये अभी आपका कन्फ्यूज़न दूर हो गया होगा। अगर एक बार वीडियो में समझ नहीं आया आपको तो फिर से वीडियो सुन लेना, आपको आ, मैं श्योर हूँ कि आपको समझ ज़रूर आएगा आएगा जो मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। और दोस्तों मैं ऐसा नहीं कि मतलब सीधा यहाँ पे वीडियो बनाने बैठ गया हूँ, मैंने बहुत सारा यहाँ पे देखा है। ओके, बहुत कुछ मैंने देखा है, पिछले प्रीवियस ईयर जितनी भी डेट शीट थी वो देखी मैंने और पीजी वालों की देखी, तो उस हिसाब से मैं आपको ये बता रहा हूँ। ऐसे नहीं है कि फटाफट से ये वीडियो आ गया और फटाफट फटाफट से बना दी वीडियो आपको ऐसे ही बताने के लिए। तो मैंने प्रीवियस ईयर के हिसाब से देखा है, प्रीवियस ईयर में इतने ही दिन लगते हैं, बीस पच्चीस दिन एनुअल जो आपके सेमेस्टर्स के एग्ज़ाम हैं दो हज़ार पंद्रह सोलह सत्रह उतने दिन इनको लगते ही हैं मैक्सिमम बीस पच्चीस दिन अगर छुट्टियाँ होती होती हैं तो। और पीजी के लिए थोड़े से बीस पच्चीस दिन इनके भी मान के चलो, हालांकि कम ही लगते हैं थोड़े से चार पाँच दिन, बट फिर भी हो सकता है। तो पचास दिन दोनों को मिला के रखो, उसके बाद आपके एनुअल के एग्ज़ाम होंगे। ओके, तो अभी आपका सभी का कन्फ्यूज़न दूर हो गया होगा दोस्तों। अप्रैल अगर अभी मैंने आपको फिर से बोल रहा हूँ कि अगर ये डिपेंड करेगा आपका यूजी के जो फर्स्ट अभी सेमेस्टर्स वालों के एग्ज़ाम होंगे पहले फरवरी में उनके ऊपर, अगर वो अगर स्टार्ट हुए फरवरी एंड में तब तो फिर लेट होंगे, फिर आपके उतनी फिर आप मान के चलो अप्रैल एंड में होंगे वो भी आपके एनुअल जो ईयरली सिस्टम वालों के हैं फर्स्ट सेकंड थर्ड ईयर के, और वो अगर जल्दी हो गए तो फिर वो भी आपका जल्दी ही होंगे, समझ रहे हो? तो दोस्तों यही था इस वीडियो में आपको समझाना था। बहुत सारी रिक्वेस्ट है यहाँ पे आ रही थी कि हमको बताओ कि हमारे एग्ज़ाम कब तो होंगे, तो मैंने पूरा डिटेल में समझाने की आपको कोशिश की है, विद एग्जाम्पल आपको समझाया है। और वैसे कोई भी मुझे अपडेट मिलेगी तो वो मैं आपको ज़रूर बताऊंगा, और अभी कोई कन्फ्यूज़न है तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, मैं अलग से वीडियो बनाने की कोशिश करूंगा, वैसे ऐसे ही मैं समझ आ जाएगा आपको। ओके, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, और ये एग्जामिनेशन फॉर्म फिल कर लेना अभी। Okay, thank you.